नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में Bihar Special करंट अफेयर का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके आगे आने वाले sixty seventh BPSC, CDPO और बिहार एसएससी के लिए महत्वपूर्ण होंगे। इस वीडियो में टोटल आपके ढाई सौ क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा केवल एक वीडियो में। ये जो ढाई सौ क्वेश्चन किस मैगजीन से डिस्कस किया जाएगा, तो Edu Teria के मैगजीन से डिस्कस किया जाएगा। कल शाम को Edu Teria का मैगजीन आपके आया है। इसमें आपके Bihar Special टोटल आपके पाँच सौ प्रश्न। देखिए, मेरा इच्छा था कि पाँच सौ प्रश्न को केवल एक ही वीडियो में डिस्कस कर दिया जाए, लेकिन मेरे साथ एक लिमिटेशन है कि मेरे फ़ोन में उतना स्पेस नहीं है कि करीब अढ़ाई दो घंटा के वीडियो को मेरे फ़ोन में एडिट किया जा सके, दो अढ़ाई तीन घंटे का। अगर लैपटॉप की बात रही तो देखिए, लैपटॉप में मेरे पास पेड एडिटर नहीं है। अगर किन्हीं को पता है कि कोई जो फ्री वाला एडिटर हो और उससे जल्दी एडिट हो जाता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो उसके माध्यम से हम बड़ा वीडियो को लोड कर सकते हैं। और इस वीडियो में टोटल आपके ढाई सौ क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा। और जब तक Telegram group join है कि Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और जिनको लगता है कि हम स्लो बोलते हैं तो आपके पास यूट्यूब की तरफ से सेटिंग में मेरी जो आवाज़ उसे तेज़ करने का ऑप्शन रहता है, तो आप लोग उसे तेज़ करके देखिएगा, ठीक है। और आपके पार्ट फर्स्ट है, इसके बाद पार्ट सेकंड अपलोड किया जाएगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देख लीजिए कौन सा कथन सही है। बिहार के मधुबनी जिले के जगदीश प्रसाद मंडल को मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से सम्मानित किया गया है, तो ये ठीक है। उनको, उनको मतलब जगदीश प्रसाद मंडल को यह पुरस्कार उनके उपन्यास पंगु के लिए दिया गया है, तो ये भी ठीक है। तो दोनों कथन ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार सरकार द्वारा किस वर्ष तक, किस वर्ष तक जो है विद्यालय शिक्षा में शत प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है? तो दो हज़ार तीस तक, दो हज़ार तीस तक। बिहार बजट दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार राज्य के कितने शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा? तो राज्य के कितने शहरों को जो है मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा? तो छः शहरों को मॉडल टाउन के रूप में विकसित किया जाएगा। मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, मुंगेर, सुपौल, बोधगया, राजगीर। फिर से बोलते हैं Muzaffarpur, बिहार Sharif, Munger, Supaul, Bodhgaya, Rajgir. National crime record bureau द्वारा जारी वर्ष दो हज़ार बीस के आंकड़े के अनुसार देश में अपराध के मामले में बिहार किस स्थान पर है? तो बिहार पच्चीसवां स्थान पर है। इसे दोबारा देखिए, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा जारी वर्ष दो हज़ार बीस के आंकड़े के अनुसार देश में अपराध के मामले में बिहार किस स्थान पर है? तो बिहार पच्चीसवें स्थान पर है।
बजट 2022-23 के अनुसार बिहार में पहले चरण के अंतर्गत किन तीन जिलों में मेगा स्किल सेंटर खोले जाएंगे? बजट 2022-23 के अनुसार जो है बिहार में पहले चरण के अंतर्गत किन तीन जिलों में मेगा स्किल सेंटर खोले जाएंगे? तो पटना, नालंदा, दरभंगा में। पटना में, नालंदा में और दरभंगा में। तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। हाल ही में बिहार के नए सूचना आयुक्त कौन बने हैं? तो हाल ही में जो बिहार के नए सूचना आयुक्त बने हैं उनका नाम है फूलन चंद्र चौधरी, फूलन चंद्र चौधरी और त्रिपुरारी शरण। फूलन चंद्र चौधरी और त्रिपुरारी शरण। तो ए और बी दोनों हो जाएगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस राजस्थानी लेखिका को हम यहाँ थे उपन्यास के लिए बिहारी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो मधु काकरिया को, मधु काकरिया को। किसान आंदोलन के जनक स्वामी सहजानंद सरस्वती की कौन सी जयंती मनाई गई है हाल ही में? तो 133वीं जयंती मनाई गई है, 133वीं जयंती मनाई गई है। मार्च 2022 में पटना ज्ञान भवन में संपन्न, संपन्न हुए बसंत उत्सव महिला उद्यमी मेला में किस महिला को सफल उद्यमी का पहला पुरस्कार दिया गया है? तो वहीदा अहमद को दिया गया है। किसे दिया गया है? वहीदा अहमद को दिया गया है। पटना में आयोजित राज्य स्तरीय डाक टिकट प्रदर्शनी बिहार डिजीपेक्स, बिहार डिजीपेक्स 2022 में बिहार के किस प्रसिद्ध जीआई टैग उत्पाद पर विशेष आवरण का विमोचन किया गया है? तो मगही पान पर। इसे दोबारा देखिएगा। पटना में आयोजित राज्य स्तरीय डाक टिकट प्रदर्शनी बिहार डिजीपेक्स 2022 में बिहार के किस प्रसिद्ध जीआई टैग उत्पाद पर विशेष आवरण का विमोचन किया गया है? तो मगही पान पर किया गया है। मुंबई के नेहरू सेंटर में आयोजित एग्रो और वर्ल्ड जैविक एक्सपो 2022 में किस राज्य के जैविक उत्पादों को विशिष्ट पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो बिहार राज्य के, बिहार राज्य के जैविक उत्पादों को जो है विशिष्ट पुरस्कार प्रदान किया गया है।
कर्नाटक के मैंगलोर में खेली गई सड़सठवीं सीनियर राष्ट्रीय वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो बिहार को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। बिहार की पहली नदी जोड़ो परियोजना के तहत वर्ष 2022 में किन दो नदियों को जोड़ा जाएगा? वर्ष 2022 में जो है किन दो नदियों को जोड़ा जाएगा? बूढ़ी गंडक और बागमती को, बूढ़ी गंडक और बागमती को जोड़ा जाएगा। अप्रैल 2021 से जनवरी 2022 के बीच निर्यात के मामले में सभी राज्यों की सूची में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो बिहार को बाईसवां स्थान मिला है। पटना नगर निगम द्वारा निःशुल्क पार्किंग सुविधा उपलब्ध कराने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो स्वच्छता ऐप को लॉन्च किया गया है। वाणिज्य मंत्रालय द्वारा जारी सूची के मुताबिक बिहार के सबसे ज़्यादा निर्यात करने वाले जिलों में शीर्ष स्थान पर कौन है? तो बेगूसराय है, बेगूसराय है। हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार बिहार देश का कौन सा राज्य होगा? बिहार देश का कौन सा राज्य होगा जहां लोगों को डिजिटाइज्ड भूमि संबंधी दस्तावेज को घर पर हासिल करने की सुविधा मिलेगी? तो बिहार पहला राज्य होगा। Sample regist sample registration survey sample registration survey द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2017-19 में बिहार में मातृ मृत्यु दर क्या थी? बिहार में मातृ मृत्यु दर क्या थी? तो 130 थी। कितना? 130 थी। नेक्स्ट है sample registration survey sample registration survey की रिपोर्ट के अनुसार बिहार में शिशु मृत्यु दर 2019 में प्रति 1000 जीवित बच्चे पर कितना है? तो कितना है? 29 है। कितना है? 29 है। दोबारा देखिएगा, सैंपल रजिस्ट्रेशन सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार बिहार में शिशु मृत्यु दर 2019 में प्रति 1000 जीवित जन्मों पर कितना है? तो 29 है। कितना है? अगर 1000 बच्चे जन्म लेते हैं तो 29 बच्चों की डेथ हो जाती है। और जो ऊपर वाला में था ये था कि सैंपल रजिस्ट्रेशन सर्वे द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2017-19 में बिहार में मातृ मृत्यु दर क्या थी? तो बिहार में मातृ मृत्यु दर 130 थी और कितने में? 1 लाख में। ठीक है, 1 लाख में 130 माताएं की मौत हो जाती है।
हाल ही में समाज सेवी अमित कुमार पासवान को 2022 का भीमराव अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बिहार के किस जिले के रहने वाले हैं समाज सेवी अमित कुमार पासवान? तो नालंदा डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। कहाँ के? नालंदा डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। दोबारा देख लीजिएगा, हाल ही में समाज सेवी अमित कुमार पासवान को 2022 का भीमराव अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बिहार के किस जिले के रहने वाले हैं? तो नालंदा डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। बिहार राज्य के जल संसाधन विभाग ने राज्यों में तटबंधों और नदियों से संबंधित आंकड़े के बेहतर प्रबंधन के लिए एक नया सिस्टम विकसित किया है, जिसे क्या नाम दिया गया है? तो जिसे नाम दिया गया है बीम्स। क्या नाम दिया गया है? बीम्स उसका नाम दिया गया है। दोबारा देख लीजिए, बिहार राज्य के जल संसाधन विभाग ने राज्यों में तटबंधों और नदियों से संबंधित आंकड़े के बेहतर प्रबंधन के लिए एक नया सिस्टम विकसित किया है, जिसे क्या नाम दिया गया है? बीम्स उसका नाम दिया गया है। हाल ही में मिस ट्रांसक्यून इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली भारत की पहली ट्रांसजेंडर कौन बनी है? तो नव्या सिंह बनी है। कौन बनी है? नव्या सिंह। इसे दोबारा देखिएगा कि मिस ट्रांस क्वीन इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली भारत की महिला ट्रांसजेंडर कौन बनी है? नव्या सिंह, नव्या सिंह बनी हैं। मधुबनी जिले के किस व्यक्ति को अमेरिकी राष्ट्रपति जो अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कोविड उन्नीस रिस्पांस कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है? तो किसे नियुक्त किया है? डॉक्टर आशीष कुमार झा को। डॉक्टर आशीष कुमार झा को। दोबारा देखिएगा कि मधुबनी जिले के किस व्यक्ति को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कोविड उन्नीस रिस्पांस कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है? तो डॉक्टर आशीष कुमार झा को। मनोहर कुमार को बिहार चेंज मेकर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। वह बिहार के किस जिले के निवासी हैं? तो वह बिहार के भोजपुर जिले के निवासी हैं मनोहर कुमार। जो मनोहर कुमार हैं इन्हें बिहार चेंज मेकर अवार्ड 2022 दिया गया है। और जो मनोहर कुमार हैं इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है? तो भोजपुर डिस्ट्रिक्ट से इनका संबंध है। नशा मुक्ति बिहार को बढ़ावा देने के लिए हाफ मैराथन का आयोजन किस जिले में किया गया है? तो पटना जिले में किया गया है। पटना जिले में किया गया है। किस इंजीनियरिंग संस्थान ने किस इंजीनियरिंग संस्थान ने देश में पहली बार सूटकेस इन्वर्टर विकसित किया है? किस इंजीनियरिंग संस्थान ने जो है देश में पहली बार सूटकेस इन्वर्टर विकसित किया है? तो किसके द्वारा विकसित किया गया है? आईआईटी पटना के द्वारा विकसित किया गया है, आईआईटी पटना के द्वारा।
जीएसआई जीएसआई की रिपोर्ट के आधार पर ही सरकार के अनुसार देश का चौवालीस प्रतिशत सोना बिहार के किस जिले में है, जहां 223 मिलियन टन स्वर्ण भंडार होने का अनुमान है? इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा। GSI geological survey of India की रिपोर्ट के आधार पर ही सरकार के अनुसार देश का 44 प्रतिशत सोना बिहार के किस जिले में है, जहां 223 मिलियन टन स्वर्ण भंडार होने का अनुमान है? तो जमुई में। कहाँ पर? जमुई डिस्ट्रिक्ट में। हाल ही में खबरों में रहा ओढ़नी डैम, ओढ़नी डैम बिहार के किस जिले में स्थित है? तो बिहार के बांका डिस्ट्रिक्ट में स्थित है ओढ़नी डैम। नेक्स्ट है कोसी नदी के किनारे स्थित, कोसी नदी किनारे स्थित गोवारी डीह अपने दामन में जो है हजारों साल पहले का पुरातात्विक अवशेष समेटे हुए है। यह किस जिले में स्थित है? तो जो गोवारी डी है, गोवारी डी ये किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? तो भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से किस जिले में स्थित, किस जिले में स्थित मंदार पर्वत को जो है 50 करोड़ की लागत से मोर अभ्यारण्य क्षेत्र बनाने की पहल शुरू की गई है? तो बांका में स्थित मंदार पर्वत को जो है 50 करोड़ की लागत से मोर अभ्यारण्य क्षेत्र बनाने की पहल शुरू की गई है। तो सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सत्य है? तो देख लीजिए कौन सा कथन सही है। कैबिनेट की मंजूरी के बाद बिहार में कुल नगर निकायों की संख्या दो सौ तिरसठ हो गई है, तो सही है। कितने नगर निकाय हो गए? दो सौ तिरसठ, तो ये ठीक है। इसके बाद बिहार में नगर निगमों की संख्या उन्नीस है, तो ये भी ठीक है। नगर निगमों की संख्या उन्नीस हो गई है, तो ये भी ठीक है। इसके बाद बिहार में नगर परिषदों की संख्या नवासी है, नगर पंचायतों की संख्या एक सौ पचपन हो गई है। तो सारे कथन आपके ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में पुलिस, एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड के लिए, फायर ब्रिगेड के लिए एक ही इमरजेंसी नंबर जारी किया गया है, वह नंबर क्या है? तो 112 नंबर है। बिहार में पुलिस, एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड के लिए एक ही इमरजेंसी नंबर जारी किया गया है और नंबर क्या है? तो 112 है। बिहार के किस सदर अस्पताल में राज्य का पहला डीएनबी प्रशिक्षण संस्थान खोला जाएगा? बिहार के किस सदर अस्पताल में जो है राज्य का पहला डीएनबी प्रशिक्षण संस्थान खोला जाएगा? तो मोतिहारी सदर अस्पताल में, मोतिहारी सदर अस्पताल में खोला जाएगा। जनवरी 2022 में न्यायमूर्ति संजीव प्रकाश वर्मा ने पटना हाई कोर्ट के जज के रूप में शपथ ग्रहण किया। जनवरी 2022 में जो है न्यायमूर्ति संजीव प्रकाश वर्मा। संजीव प्रकाश वर्मा ने जो है पटना हाईकोर्ट के जज के रूप में शपथ ग्रहण किया। इस संबंध में कौन सा कथन आपके सही है? तो देख लीजिए कौन सा कथन सही है। वे राजस्थान हाईकोर्ट से स्थानांतरित होकर पटना हाईकोर्ट में आए, तो ये तो ठीक है। इनके पद धारण करने के बाद पटना हाईकोर्ट में जजों की संख्या 26 हो गई, ये भी ठीक है। तथा स्वीकृत पदों की संख्या कितने हैं? तिरपन है। स्वीकृत पद आपके तिरपन है, लेकिन मात्र जज कितने हैं? छब्बीस है। वर्तमान में पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल हैं, तो ये भी ठीक है। तो सारे जो कथन है ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जनवरी 2022 में किस राज्य सरकार ने घोषणा की कि सरकारी भवनों के निर्माण में फ्लाई एश से बनी ईंट का उपयोग किया जाए? तो बिहार राज्य सरकार ने घोषणा की है कि सरकारी भवनों के निर्माण में जो है फ्लाई एश से बनी ईंटों का निर्माण किया जाए। फ्लाई एश क्या होता है? जैसे कि कोयला का जो चूर्ण होता है ना, जो जल गया, जो लास्ट में बचता है उसका अपशिष्ट, उसी को बोलते हैं फ्लाई एश, ठीक है। 9 जनवरी 2022 को पटना कॉलेज का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? 9 जनवरी 2022 को जो है पटना कॉलेज का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो 160वां स्थापना दिवस मनाया गया है, 160वां। राज्य सरकार ने बिहार नगरपालिका अध्यादेश 2022 अधिसूचित कर नगर निकायों में महापौर, उप महापौर या अध्यक्ष, उपाध्यक्ष के निर्वाचन की नई प्रणाली लागू की है। इसके तहत इनका चुनाव अब कितने, अब इनका चुनाव जो है अब किनके द्वारा किया जाएगा? अब इनका जो चुनाव है किनके द्वारा किया जाएगा? तो जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाएगा। अच्छा प्रश्न है, दोबारा देखिएगा कि राज्य सरकार ने बिहार नगरपालिका अध्यादेश 2022 अधिसूचित कर नगर निकायों में जो है जो महापौर हैं और उप महापौर या अध्यक्ष उपाध्यक्ष के निर्वाचन की नई प्रणाली लागू की गई है। इसके तहत जो है इनका चुनाव अब किनके द्वारा किया जाएगा? तो डायरेक्ट आपकी जनता चुनेगी, डायरेक्ट आप क्या कहें, जनता चुनेगी महापौर और उप महापौर को, या तो फिर कहीं कहीं पर जो है अध्यक्ष या उपाध्यक्ष बोला जाता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार के किस जिले में रेल सुरंग ईमान, इसी की जगह निर्माण, ठीक है, हाल ही में बिहार के किस जिले में रेल सुरंग का निर्माण किया जा रहा है? तो कहाँ पर किया जा रहा है? मुंगेर में। फिर से देखिए कि हाल ही में बिहार के किस जिले में रेल सुरंग का निर्माण किया जा रहा है? तो मुंगेर में किया जा रहा है।
सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में विकसित करने के लिए बिहार सरकार ने किस संस्थान के साथ में समझौता किया है? तो टाटा टेक के साथ में समझौता किया है, टाटा टेक के साथ में। बिहार के समस्तीपुर जिले से संबंधित किस योग प्रशिक्षक को राष्ट्रीय प्रेरणा राष्ट्रीय प्रेरणा प्रेरणा दूत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोबारा देखिएगा कि बिहार के समस्तीपुर जिले से संबंधित किस योग प्रशिक्षक ट्रेनर को जो है राष्ट्रीय प्रेरणा दूत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मोनालिसा सिंह को, मोनालिसा सिंह को, मोनालिसा सिंह को। बिहार सरकार ने किस तिथि को शहीद दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो 15 फरवरी को। बिहार के किस जिले में सुखेत मॉडल गोबर के बदले गैस योजना सुखेत मॉडल पर आधारित डाक टिकट जारी किया गया है? तो मधुबनी में। दोबारा देखिएगा, बिहार के किस जिले में जो है सुखेत मॉडल पर आधारित डाक टिकट जारी किया गया है? तो मधुबनी में जारी किया गया है। बिहार के किस जिले में स्थित साइक्लोपियन दीवार को यूनेस्को हेरिटेज साइट में शामिल करने पर विचार किया जा रहा है? तो नालंदा में स्थित साइक्लोपियन दीवार को जो है यूनेस्को हेरिटेज साइट में शामिल करने पर विचार किया जा रहा है। ये साइक्लोपियन दीवार क्या था? तो साइक्लोपियन दीवार जो है एक सुरक्षा दीवार था। ये क्या था? जो राजगीर है उसका सुरक्षा दीवार था। पहले का राजगिरी, अब का राजगीर। बिहार से चोरी हुई 1200 वर्ष पुरानी भगवान अवलोकितेश्वर भगवान बुद्ध की मूर्ति को किस देश से वापस लाने का निर्णय लिया गया है? तो इटली से वापस लाने का निर्णय लिया गया है। बिहार संग्रहालय का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो अंजनी कुमार सिंह को, अंजनी कुमार सिंह को। बिहार के निम्न में से किस जिले में वनावरण का प्रतिशत सबसे कम है? बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट में जो है, बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट में जो है वनावरण का प्रतिशत सबसे कम है? तो शेखपुरा में। कहाँ पर है? शेखपुरा में। बिहार का वित्तीय वर्ष 2022-23 का कुल व्यय बजट अनुमान है, कुल व्यय बजट अनुमान है तो कितना अनुमान है? दो लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे पॉइंट एक नौ करोड़ रुपये। तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में बिहार का सकल राज्य घरेलू उत्पाद वर्तमान मूल्य पर कितना रहा?
तो छः सौ अठारह पॉइंट छः तीन हज़ार करोड़ रुपया, छः सौ अठारह पॉइंट छः तीन हज़ार करोड़ रुपया। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार बिहार के किस जिले में वर्ष 2019-20 में प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद सबसे कम था? तो शिवहर का। दोबारा देखिएगा, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार बिहार के किस जिले में वर्ष 2019-20 में प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद सबसे कम था? तो सुपौल का सबसे कम था। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2020-21 में राज्यों में खाद्यान्नों का कुल उत्पादन अनुमानित था, तो कितना अनुमानित था? सत्रह पॉइंट नौ पाँच लाख टन, सत्रह पॉइंट नौ पाँच लाख टन आपके अनुमानित था। नेक्स्ट है बिहार का पहला, बिहार का पहला एवं देश का दूसरा वानिकी कॉलेज किस जिले में बनाया जा रहा है? तो मुंगेर जिले में बनाया जा रहा है, बिहार का पहला है, ठीक है, और देश का दूसरा वानिकी कॉलेज बिहार के किस जिले में बनाया जा रहा है? तो मुंगेर जिले में बनाया जा रहा है। बिहार सरकार के जल संसाधन विभाग द्वारा विभिन्न परियोजनाओं की जांच के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो किस ऐप को लॉन्च किया गया है? दृष्टि ऐप को लॉन्च किया गया है। दोबारा देखिएगा, बिहार सरकार के जल संसाधन विभाग द्वारा विभिन्न परियोजनाओं की जांच के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो दृष्टि ऐप को लॉन्च किया गया है। बिहार के किस अभिनेता को दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड 2022 में वेब सीरीज में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है? तो मनोज बाजपेयी को। दोबारा देखिएगा कि हाल ही में बिहार के किस अभिनेता को जो है दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड्स 2022 में वेब सीरीज में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है? तो मनोज बाजपेयी को दिया गया है। मधुबनी जिले के किस व्यक्ति को मैथिली उपन्यास पंगु के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो जगदीश प्रसाद मंडल को, जगदीश प्रसाद मंडल को। ये पहला ही क्वेश्चन था। बिहार का कौन सा क्रिकेटर प्रथम श्रेणी में क्रिकेट में तिहरा शतक लगाने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया है? तो उनका नाम क्या है? तो सकीबुल गनी उनका नाम है, सकीबुल गनी उनका नाम है। दोबारा देखिएगा, बिहार का कौन सा क्रिकेट क्रिकेटर जो है प्रथम श्रेणी में तिहरा शतक लगाने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गए हैं? तो सकीबुल गनी बन गए हैं। बिहार के किस स्थान पर जू सफारी की शुरुआत की गई है? तो राजगीर में। कहाँ पर? राजगीर में शुरू की गई है जू सफारी की शुरुआत।
बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? बिहार खादी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो मनोज तिवारी हैं। कौन है? मनोज तिवारी। बिहार के किस जिले में हाइड्रोपोनिक पद्धति पर हाइड्रोपोनिक पद्धति पर जो है आधारित खेती बिना मिट्टी की खेती की शुरुआत की गई है? तो कहाँ पर किया गया है? भोजपुर में। दोबारा देखिएगा, बिहार के किस जिले में जो है हाइड्रोपोनिक पद्धति पर आधारित खेती की शुरुआत की गई है? तो भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। इसमें बिना मिट्टी की खेती की जाती है, पानी में ही सारे मिनरल्स को मिला के खेती की जाती है। ठीक है। बिहार के सारण में राष्ट्रीय जलमार्ग एक पर निर्मित कालू घाट इंटरमॉडल इंटरमॉडल टर्मिनल की आधारशिला किसने रखी है? तो किसके द्वारा रखा गया है? सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा रखा गया है। सर्बानंद सोनोवाल के रखा दे, रखा गया है। दोबारा देखिएगा कि बिहार के सारण में राष्ट्रीय जलमार्ग एक पर निर्मित कालू घाट इंटरमॉडल टर्मिनल की आधारशिला किसने रखी है? तो सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा रखा गया है। बिहार के किस जिले में दुनिया के सबसे ऊंचे रामायण मंदिर विराट रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है? तो कहाँ पर किया जा रहा है? पूर्वी चंपारण में किया जा रहा है। नेक्स्ट है, केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार पटना से कितने वंदे भारत ट्रेनों की शुरुआत की जाएगी? तो दो वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत की जाएगी पटना से। बिहार के किस व्यक्ति को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन शिक्षक उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो प्रोफेसर सुसारिका सिन्हा को, प्रोफेसर सुसारिका सिन्हा को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन शिक्षक उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। 17 फरवरी 2022 को बिहार विधान मंडल दल के सदस्यों के लिए आयोजित प्रबोधन कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया? जो प्रबोधन कार्यक्रम है इसका उद्घाटन जो है ओम बिरला के द्वारा किया गया था। दोबारा देखिएगा, 17 फरवरी 2022 को बिहार विधान मंडल दल के सदस्यों के लिए आयोजित प्रबोधन कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया? तो ओम बिरला के द्वारा किया गया था। ओम बिरला कौन है? लोकसभा के अध्यक्ष हैं। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर द्वारा किस फसल की प्रजाति से संबंधित बीज सबौर एक विकसित की गई है? तो मखाना से, ठीक है, मखाना का। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर द्वारा किस फसल की प्रजाति से संबंधित बीज सबौर एक विकसित किया गया है? तो मखाना से विकसित किया गया है। बिहार के किस जिले में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तथा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने श्री कृष्ण सेतु पुल का उद्घाटन किया है? तो किस डिस्ट्रिक्ट में किया है? मुंगेर में किया है।
श्री कृष्ण सेतु पुल का जो उद्घाटन है कहाँ पर किया गया है? मुंगेर में किया गया है, नीतीश कुमार एवं केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा। पेपरलेस व्यवस्था के तहत ई ऑफिस प्रणाली लागू करने वाला बिहार का पहला कलेक्ट्रेट संग्रहालय कौन बन गया है? तो कौन बन गया है? सहरसा संग्रहालय बन गया है। सहरसा संग्रहालय बन गया है, कलेक्ट्रेट बन गया है। हाल ही में कृषि नेटवर्क ऐप ने किस अभिनेता को अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है? तो पंकज त्रिपाठी को कृषि नेटवर्क ऐप ने अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है। हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस जिले में अमर शहीदों की मूर्ति का अनावरण किया है? तो मुंगेर डिस्ट्रिक्ट में जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अमर शहीदों की मूर्ति का अनावरण किया है। 14 से 18 फरवरी तक पटना रेलवे स्टेशन पर पटना रेलवे स्टेशन पर जो है वित्तीय साक्षरता सप्ताह कार्यक्रम का आयोजन किया गया। किसके द्वारा किया गया है? तो भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा किया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा किया गया है वित्तीय साक्षरता सप्ताह कार्यक्रम का आयोजन पटना रेलवे स्टेशन पर। बिहार के किस जिले में माता सीता की सबसे ऊंची प्रतिमा दो सौ इक्यावन मीटर की स्थापित की जाएगी? तो सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट में स्थापित की जाएगी माता सीता की सबसे ऊंची प्रतिमा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए अर्बन मिथिला हाट का निर्माण किया जा रहा है? तो अर्बन मिथिला हाट का निर्माण जो है मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है। मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है। 31 जनवरी से 6 फरवरी तक बिहार के किस जिले में आज़ादी के 75 अमृत महोत्सव कार्यक्रम के अंतर्गत श्रमिकों की आय सृजन के विषय पर किसान संगोष्ठी का आयोजन किया गया? तो कैमूर भभुआ में, कैमूर भभुआ में। नेक्स्ट है, बिहार सरकार के किस योजना के तर्ज पर जो है केंद्र सरकार ने स्माइल योजना की शुरुआत की है? तो भिक्षावृत्ति निवारण कार्यक्रम के तर्ज पर जो है केंद्र सरकार ने स्माइल योजना की शुरुआत की है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। थारू जनजाति के लिए अलग बटालियन का गठन करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो बिहार बना है। बिहार के किस जिले में कोसी सफारी की शुरुआत की गई है? बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट में जो है कोसी सफारी की शुरुआत की गई है? तो सुपौल डिस्ट्रिक्ट में। फरवरी 2022 में बिहार सरकार ने राज्य में सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए किस संस्थान के साथ में समझौता किया है? तो सिडबी के साथ में समझौता किया है।
पटना के किस अभिनेता वे निर्देशक को Dada Saheb Phalke Indian television award से सम्मानित किया गया है? तो दीप श्रेष्ठ को, दीप श्रेष्ठ को जो है पटना के किस अभिनेता व निर्देशक को जो है Dada Saheb Phalke Indian television award से सम्मानित किया गया है? तो दीप श्रेष्ठ को सम्मानित किया गया है। हाल ही में जारी एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वे के अनुसार विश्व के 200 चुनिंदा हवाई अड्डों में बिहार का कौन सा हवाई अड्डा शामिल है? तो पटना हवाई अड्डा शामिल है। जो पटना हवाई अड्डा है उसका नाम क्या है, आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। बिहार की पहली आवासीय स्पोर्ट्स एकेडमी अल्फा का निर्माण किस जिले में किया गया है? तो किस जिले में किया गया है? पटना डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। दोबारा देखिएगा, बिहार की पहली आवासीय स्पोर्ट्स एकेडमी अल्फा का निर्माण किस जिले में किया गया है? तो पटना डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। पीएम मित्र योजना के तहत बिहार के किस जिले में, बिहार के किस जिले में जो है 1719 एकड़ भूमि पर टेक्सटाइल पार्क का निर्माण किया जाएगा? तो पश्चिमी चंपारण में। दोबारा देखिएगा कि पीएम मित्र योजना के तहत जो है बिहार के किस जिले में 1719 एकड़ भूमि पर टेक्सटाइल पार्क का निर्माण किया जाएगा? तो पश्चिमी चंपारण डिस्ट्रिक्ट में किया जाएगा। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि जो पीएम मित्र योजना है इसके तहत कितने टेक्सटाइल पार्क लगाए जाने की घोषणा की गई है केंद्र सरकार के द्वारा पूरे भारत में। बिहार विकास मिशन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार शहरों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में किस जिले को प्रथम स्थान मिला है? तो जहानाबाद को पहला स्थान दिया गया है। दोबारा देखिएगा, बिहार विकास मिशन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार जो है शहरों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो जहानाबाद को पहला स्थान मिला है। फरवरी 2022 में जारी रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो बांका को पहला स्थान मिला है। बिहार के किस जिले में देश का सबसे बड़ा फूड पार्क बनाया जाएगा? तो किस डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाएगा? मुजफ्फरपुर में बनाया जाएगा। देश का सबसे बड़ा फूड पार्क कहाँ पर बनाया जाएगा बिहार में? तो मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाएगा। बिहार में महिला स्वाभिमान बल का मुख्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो वाल्मीकि नगर में स्थापित किया जाएगा। वाल्मीकि नगर में स्थापित किया जाएगा। बिहार के किस जिले में जो है साहित्य सम्मेलन में रोगोपचार योग केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो पटना में। हाल ही में बिहार की प्रसिद्ध मैथिली साहित्यकार लिली रे का निधन हो गया। उन्हें किस उपन्यास के लिए उन्नीस सौ उन्नीस सौ बिरासी में जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो मारी चिका के लिए, मारी चिका के लिए, मारी चिका के लिए, तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। बिहार के किस जिले में स्थित धार्मिक स्थल पुनौरा धाम को पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना में शामिल किया गया है? दोबारा देखिएगा कि बिहार के किस जिले में स्थित धार्मिक स्थल जिसका नाम क्या है पुनौरा धाम को जो है पर्यटन मंत्रालय की प्रसाद योजना में शामिल किया गया है? तो सीतामढ़ी में स्थित पुनौरा धाम को। बिहार सरकार ने सोलर रूफटॉप योजना के तहत सोलर प्लेट लगाने के लिए उपभोक्ताओं को कितने प्रति, कितने प्रतिशत सब्सिडी देने की घोषणा की है? तो 40% आपके सब्सिडी देने की घोषणा की गई है बिहार सरकार के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा न्यायालय यूट्यूब पर मुकदमे की सुनवाई करने वाला देश का पांचवा न्यायालय होगा? देश का पांचवा न्यायालय होगा तो कौन है? होगा तो पटना उच्च न्यायालय होगा, पटना उच्च न्यायालय होगा। पहला कौन है? तो पहला आपके गुजरात हाई कोर्ट है। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को बार काउंसिल ऑफ इंडिया का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो मनन कुमार मिश्रा को, मनन कुमार मिश्रा को। बिहार उद्यमिता सम्मेलन 2021 के दौरान किसे बिहार विभूति सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो रोहित कुमार को, रोहित कुमार को। फरवरी 2022 में बिहार के किस जिले में बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने होमी भाभा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? तो किस डिस्ट्रिक्ट में किया है? मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में किया है, मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में किया है। बिहार के किस क्रिकेटर को मुंबई इंडियंस ने सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में खरीदा है? उनका नाम क्या है? उनका नाम है ईशान किशन। क्या नाम है उनका? ईशान किशन उनका नाम है। बिहार के जैविक मिशन के तहत किस जिले में कृषि कार्यालय परिसर में जो है जैविक सब्जियों का आउटलेट खोला गया है? दोबारा देखिएगा, बिहार के जैविक मिशन के तहत किस जिले के कृषि कार्यालय परिसर में जैविक सब्जियों का आउटलेट खोला गया है? तो किस डिस्ट्रिक्ट में खोला गया है? पटना डिस्ट्रिक्ट में खोला गया है। बिहार के किस जिले में मिथिला चित्रकला संस्थान, मिथिला चित्रकला संस्थान और मिथिला ललित संग्रहालय कला भवन का निर्माण किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? मधुबनी में। इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा कि बिहार के किस जिले में जो है मिथिला चित्रकला संस्थान, ठीक है, और मिथिला ललित संग्रहालय कला भवन का निर्माण किया गया है? तो मधुबनी में किया गया है। हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का प्रधान सचिव किसे नियुक्त किया गया है? हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जो है प्रधान सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर एस सिद्धार्थ को, डॉक्टर एस सिद्धार्थ को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार की तिलावे नदी, बिहार की तिलावे नदी को पुनर्जीवित करने की योजना बनाई जा रही है। यह किसकी सहायक नदी है? तो कोसी की सहायक नदी है। किसकी सहायक नदी है? तो कोसी की सहायक नदी है कौन सी नदी? तिलाबे नदी। जो तिलाबे नदी है वो आपकी कोसी की सहायक नदी है। वनावरण के प्रतिशत की दृष्टि से बिहार के निम्नलिखित जिलों का सही अवरोही क्रम बताना है। सही आपके अवरोही क्रम बताना है। तो कैमूर, जमुई, नवादा, मुंगेर। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कैमूर, उसके बाद जमुई, नवादा, उसके बाद मुंगेर। सबसे अधिक कहाँ पर है? कैमूर में है। आत्मनिर्भर बिहार के साथ निश्चय टू के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2021-22 में विभिन्न विभागों के अंतर्गत कुल बजट प्रावधान कितना है? तो कितना है? पाँच हज़ार करोड़ रुपये आपके प्रावधान किया गया है। पाँच हज़ार करोड़ रुपये का प्रावधान किया गया है आत्मनिर्भर बिहार के साथ निश्चय टू में। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2019-20 में प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद के संबंध में बिहार का कौन सा जिला शीर्ष स्थान पर है? तो पटना शीर्ष स्थान पर है। इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वर्ष 2019-20 में प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद के संबंध में बिहार का कौन सा जिला शीर्ष पर है? तो पटना डिस्ट्रिक्ट आपके शीर्ष पर है। बिहार का पहला मॉडल फ्लोरिकल्चर सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? भारत का पहला मॉडल फ्लोरिकल्चर सेंटर कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो भागन बिघा बिहार शरीफ में, भागन बिघा बिहार शरीफ में। इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा कि बिहार का पहला मॉडल फ्लोरिकल्चर सेंटर कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? बिहार शरीफ में स्थापित किया जाएगा और भागन बिघा में। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा घोषित राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2020 में पूर्वी क्षेत्र में बिहार के किस जिलों को सर्वश्रेष्ठ जिला का पुरस्कार दिया गया है? तो पूर्वी चंपारण को। किसे? पूर्वी चंपारण को जो है सर्वश्रेष्ठ जिला का पुरस्कार दिया गया है। बिहार के पूर्व मंत्री हरिनारायण सिंह का निधन हो गया, उनके संबंध में कौन सा कथन आपके सत्य है? तो देख लीजिए उनके संबंध में कौन सा कथन है। उनका संबंध जो है भारतीय जनता दल से था, तो जो हरिनारायण थे इनका संबंध भारतीय जनता दल से था, तो ठीक है। वह उन्नीस सौ पचासी से 1990 तक जगदीशपुर भोजपुर भोजपुर से विधायक और मंत्री रहे, ये भी ठीक है। उन्हें वित्त राज उन्हें वित्त राज मंत्री बनाया गया था, तो सही बात है, उन्हें वित्त राज मंत्री बनाया गया था। तो सारे कथन आपके ठीक हो जाएगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कहीं कहीं पर छापने में जो बुक लिखाता है तो कहीं पर टाइपिंग में मिस्टेक हो जाता है, उसके लिए टेंशन मत लीजिएगा। बिहार के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बिहार के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आमिर सुबहानी को, आमिर सुबहानी को जो है बिहार के नए मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है।
बिहार शिक्षा परियोजना के द्वारा जारी निर्देश के अनुसार उच्च विद्यालय की छात्राएं किस अखबार का प्रकाशन करेंगी? दोबारा देखिएगा कि बिहार शिक्षा परियोजना के द्वारा जारी निर्देश के अनुसार उच्च विद्यालय की छात्राएं किस अखबार का प्रकाशन करेंगी? तो दीवार अखबार का प्रकाशन करेंगी, दीवार अखबार का प्रकाशन करेंगी। भारत का तीसरा राष्ट्रीय खाद्य तकनीक उद्यमता एवं प्रबंधन संस्थान किस राज्य में खोला जाएगा? तो बिहार राज्य में खोला जाएगा। भारत का तीसरा राष्ट्रीय खाद्य तकनीक उद्यमता एवं प्रबंधन संस्थान किस राज्य में खोला जाएगा? तो बिहार राज्य में खोला जाएगा। 1.6 मेगावाट क्षमता वाला बिहार का पहला फ्लोटिंग सोलर प्लांट किस जिले में स्थापित किया गया है? तो दरभंगा में स्थापित किया गया है। कहाँ पर? वीवीआई क्वेश्चन इसे मार्क कीजिएगा। 1.6 मेगावाट क्षमता वाला बिहार का पहला फ्लोटिंग सोलर प्लांट किस जिले में स्थापित किया गया है? तो दरभंगा में स्थापित किया गया है। हैदराबाद में आयोजित पाँचवीं अंतर्राष्ट्रीय सस्य विज्ञान कांग्रेस में सस्य विज्ञान का फेलो पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो डॉक्टर अनिल कुमार को प्रदान किया गया है। डॉक्टर अनिल कुमार को प्रदान किया गया, इसे पढ़ लीजिएगा आप लोग भी। वाल्मीकि नगर के बाद बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में बनाया जा रहा है? वाल्मीकि नगर के बाद जो है बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में बनाया जा रहा है? तो कैमूर में बनाया जा रहा है। कहाँ पर? कैमूर डिस्ट्रिक्ट में बनाया जा रहा है। महिलाओं को सस्ती दरों पर इलेक्ट्रिक दो पहिया वाहन खरीदने के लिए निम्नलिखित में से किस बैंक द्वारा ई नारी शक्ति ऋण योजना की शुरुआत की गई है? तो दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक के द्वारा जो है ई नारी शक्ति ऋण योजना की शुरुआत की गई है दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। राज्य सरकार के ग्रामीण विकास विभाग के तहत चल रहे किस योजना को स्कॉच संस्थान ने वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए रजत पुरस्कार प्रदान किया है? तो मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना को, मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना को। बिहार में इको टूरिज्म के तहत कितने पर्यटन स्थल विकसित किए जाएंगे? तो आठ पर्यटन स्थल विकसित किए जाएंगे, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार का पहला बेम्बू गार्डन कहाँ पर बनाया जाएगा? बिहार का पहला बेम्बू गार्डन कहाँ पर बनाया जाएगा? तो कहाँ पर बनाया जाएगा? महाबोधि कन्वेंशन सेंटर परिसर बोधगया में। महाबोधि कन्वेंशन सेंटर परिसर बोधगया में जो है बिहार का पहला बेम्बू गार्डन आपके बनाया जाएगा। बिहार के वैशाली जिले के प्रमोद भगत को किस राज्य के कोटे से पद्मश्री 2022 सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो उड़ीसा के कोटे से, उड़ीसा के लिए खेलते हैं ये।
बिहार के किस जिले के ट्रांसजेंडर रेशमा प्रसाद का स्टार्टअप नाच बाजा डॉट कॉम, नाच बाजा डॉट कॉम को स्टार्टअप बिहार प्रोग्राम के तहत शामिल किया गया है? दोबारा देखिएगा, बिहार के किस जिले के ट्रांसजेंडर रेशमा प्रसाद का स्टार्टअप नाच बाजा डॉट कॉम को स्टार्टअप बिहार प्रोग्राम के तहत शामिल किया गया है? तो आपको ध्यान रखना है पटना डिस्ट्रिक्ट के, पटना डिस्ट्रिक्ट के। नवंबर 2021 में प्रदर्शन के आधार पर देश भर के आकांक्षी जिलों की रैंकिंग नीति आयोग द्वारा जारी की गई। इसमें पहला स्थान बिहार के किस जिले को प्राप्त हुआ है? तो खगड़िया डिस्ट्रिक्ट को पहला स्थान मिलता है। गणतंत्र दिवस 2022 को गांधी मैदान में आयोजित समारोह में प्रस्तुत आठ झांकियों में किस झांकी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को पहला स्थान मिला है। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को जो है पहला स्थान दिया गया है। मैथिली भाषा में अंशु बनी पसरी जायब, मैथिली भाषा में जो है अंशु बनी पसरी जायब के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो अमित मिश्र को, अमित मिश्र को सम्मानित किया गया है। बनारस की तर्ज पर बिहार के किस जिले में तैरता हुआ सीएनजी स्टेशन स्थापित किया जाएगा? तो पटना डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पर? पटना डिस्ट्रिक्ट में स्थापित किया जाएगा। कोरोना काल में स्वास्थ्य के क्षेत्र पर उत्कृष्ट कार्य के लिए निम्नलिखित में से किसे बिहार श्री सम्मान प्रदान किया गया है? किसे जो है बिहार श्री सम्मान प्रदान किया गया है? तो डॉक्टर मुकुंद कुमार सिंह को, डॉक्टर मुकुंद कुमार सिंह को। बिहार राज्य के पिछड़े वर्ग आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो न्यायमूर्ति संजय कुमार को। बिहार राज्य के पिछड़े वर्ग आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो न्यायमूर्ति संजय कुमार को नियुक्त किया गया है। हाल ही में उपन्यास मैला आंचल जापानी भाषा में, जापानी भाषा में दोरोनो सुसो मैला पल्लू नाम से प्रकाशित किया गया है। इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं फणीश्वर नाथ रेणु। दोबारा देखिएगा कि हाल ही में उपन्यास मैला आंचल जापानी भाषा में दोरोनो सुमो नाम से प्रकाशित किया गया। इसके लेखक कौन है? तो फणीश्वर नाथ रेणु है, फणीश्वर नाथ रेणु है।
हाल ही में बिहार राज्य का विधान परिषद देश का पहला डिजिटल सदन बन गया है। हाल ही में जो है किस राज्य का विधान परिषद देश का पहला डिजिटल सदन बन गया है? तो बिहार विधान परिषद देश का पहला डिजिटल सदन बन गया है। बिहार के पहले खाद्य प्रसंस्करण कार्यालय का उद्घाटन केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री श्री पशुपति कुमार पारस द्वारा किस जिले में किया गया है? तो पटना जिला में किया गया है, पटना जिला में किया गया है। मनिहारी नगर के कन्या मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक को एजुकेशन आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है विनोद कुमार। दोबारा देखिएगा कि मनिहारी नगर के कन्या मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक को एजुकेशन आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। उनका नाम क्या है? तो विनोद कुमार उनका नाम है। किस जिले के गांधी मैदान में नेशनल हैंडलूम एक्सपो मेला का आयोजन किया गया, जिसका उद्घाटन बिहार विधान परिषद के सभापति अवधेश नारायण सिंह ने किया है? तो बिहार के किस जिले में, किस जिले किस जिले के गांधी मैदान में जो है नेशनल हैंडलूम एक्सपो मेला का आयोजन किया गया है? तो पटना डिस्ट्रिक्ट के गांधी मैदान में जो है नेशनल हैंडलूम एक्सपो मेला का आयोजन किया गया और इसका उद्घाटन अवधेश नारायण सिंह के द्वारा किया गया है। तो बी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के नतीजे के संबंध में कौन सा आपके सुमिलित है? तो देख लीजिए कौन सा आपके सुमिलित है। जनता दल यूनाइटेड तैंतालीस सीटें मिली, ये ठीक है। भारतीय जनता पार्टी चौहत्तर सीटें मिली, ये भी ठीक है। राष्ट्रीय जनता दल के पचहत्तर सीटें मिलता है, ये भी ठीक है। कांग्रेस को उन्नीस सीटें मिलता है, ये भी ठीक है। तो सारे आपके ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में स्थित हल्दिया जलप्रपात, कटौना पहाड़ी, नरोदा जलप्रपात आदि को इको टूरिज्म के रूप में विकसित किया जा रहा है? दोबारा देखिएगा कि बिहार के किस जिले में स्थित, बिहार के किस जिले में स्थित जो है हल्दिया जलप्रपात, ठीक है, कटौना पहाड़ी, नरोदा जलप्रपात आदि को इको टूरिज्म के रूप में विकसित किया जा रहा है। तो ये तीनों आपके कहाँ पर स्थित है? तो जमुई डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। 25 दिसंबर 2021 को सुशासन दिवस के अवसर पर गृह मंत्रालय द्वारा सुशासन सूचकांक जारी किया गया, जिसमें ग्रुप बी में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ग्रुप बी में बिहार को छठा स्थान प्राप्त होता है। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी सुशासन सूचकांक 2021 10 सूचकांकों पर आधारित है, जिसमें सार्वजनिक अवसंरचना और उपयोगिता क्षेत्र में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो बिहार को जो है पहला स्थान मिला है। दोबारा देखिएगा, अच्छा प्रश्न है।
केंद्रीय केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी सुशासन सूचकांक 2021 10 सूचकांकों पर आधारित है, जिसमें सार्वजनिक अवसंरचना और उपयोगिता क्षेत्र में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो बिहार को पहला स्थान मिलता है। नेक्स्ट है, पटना मेट्रो निर्माण के लिए यूरोपीय यूनियन, एशिया विकास बैंक और जापान सरकार की एजेंसी जायका कितने करोड़ रुपए तक कर्ज देने के लिए तैयार हो गई है? तो आठ हज़ार करोड़ रुपए तक कर्ज देने के लिए तैयार हो गई। कितना? आठ हज़ार करोड़ रुपए तक आपके कर्ज देने के लिए तैयार हो गई है। बिहार विधानसभा के द्वारा, बिहार विधानसभा के द्वारा जो है तकनीकी सेवा आयोग संशोधन विधेयक पारित किया गया, जिसके तहत इस आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल निर्धारित किया गया है। दोबारा देखिएगा, बिहार विधानसभा के द्वारा जो है तकनीकी सेवा आयोग, तकनीकी सेवा आयोग संशोधन विधेयक पारित किया गया, जिसके तहत इस आयोग के अध्यक्ष, जो तकनीकी सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं, का कार्यकाल निर्धारित किया गया है। तो तीन वर्ष या अधिकतम सत्तर वर्ष की आयु आपके निर्धारित किया गया है, जो पहले आपके हो जाए। संस्थान बीडी गुड प्रोफेशनल एसोसिएशन द्वारा निम्नलिखित में से किसे जो है युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ओम प्रकाश गुजेला को, ओम प्रकाश गुजेला को, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में जारी की गई घोषणा के अनुसार निम्नलिखित में से किस फसल की खेती पर राज्य सरकार द्वारा 50% अनुदान दिया जाएगा? तो सहजन, प्याज, चाय, रजनीगंधा के, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन सभी की खेती पर जो है राज्य सरकार 50% आपके अनुदान देगी। सहजन आप लोग गांव में जो रहते होंगे जानते होंगे सहजन क्या होता है, बाकी रजनीगंधा तो सभी को पता है। जल जीवन हरियाली योजना के तहत बिहार के किस जिले में स्थित धनौती नदी से गाद हटाकर उसे पुनर्जीवित किया जा रहा है? दोबारा देखिएगा, जल जीवन हरियाली योजना के तहत बिहार के किस जिले में स्थित धनौती नदी से जो है गाद हटाकर उसे पुनर्जीवित किया जा रहा है? तो जो आपके धनौती नदी है किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? तो पूर्वी चंपारण में स्थित है, पूर्वी चंपारण में स्थित है। नेक्स्ट है, नीति आयोग एवं स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी national family health survey report के संबंध में कौन सा कथन आपके सही है? तो देख लीजिए, नीति आयोग एवं स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी national family health survey report के संबंध में कौन सा कथन आपके सत्य है? तो देख लीजिए कौन सा कथन सत्य है। प्रजनन दर के मामले में बिहार पहले स्थान पर है, जहां टी एफ आर तीन है।
टी एफ आर तीन, मतलब कि एक जो महिला है बिहार में उनका प्रजनन दर कितना है? तो तीन बच्चे हैं, वो तीन बच्चों को जन्म देती हैं। रिपोर्ट के अनुसार 2019-21 में कुल प्रजनन दर 2.2 से घटकर 2 हो गया है, तो ये भी ठीक है। रिपोर्ट के अनुसार रिपोर्ट के अनुसार जो है 2019-21 में बिहार में जो है 100 पुरुषों पर 100 पुरुषों पर 1090 महिलाएं थी, तो ये भी ठीक है। तो सारे कथन आपका ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। टी एफ आर जो है इसे एक बार आप लोग चेक कर लीजिएगा, टी एफ आर है इसे आप लोग एक बार चेक कीजिएगा, ये जो स्टेटमेंट है इसे आप लोग चेक कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है अभिनेता मनोज बाजपेयी के जीवन पर आधारित कुछ पाने की जिद, कुछ पाने की जिद मनोज बाजपेयी पुस्तक के लेखक कौन है? तो पीयूष पांडे हैं। कौन है? पीयूष पांडे हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में होम आइसोलेशन में रह रहे कोरोना संक्रमित मरीजों को स्वास्थ्य विभाग द्वारा डाक विभाग के सहयोग से घर पर कोरोना के इलाज में जरूरी दवाएं भेजी जा रही है? दोबारा देखिएगा, निम्नलिखित में से किस राज्य में किस राज्य में जो है होम आइसोलेशन में रह रहे कोरोना संक्रमित मरीजों को स्वास्थ्य विभाग द्वारा, किसके द्वारा? स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जो है डाक विभाग के सहयोग से घर पर कोरोना के इलाज में जरूरी दवाई भेजी जा रही है, तो किस राज्य में? तो बिहार राज्य में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है लेट्स इंस्पायर बिहार या एल आई बी की शुरुआत किस उद्देश्य से की गई है? तो उद्यमता को बढ़ावा देने के उद्देश्य से। बिहार में कानून व्यवस्था को और बेहतर करने के ज़रूरत के समय आम लोगों की मदद के लिए गृह विभाग ने किस ऐप को विकसित किया है? तो गृह विभाग ने जो है गृह दर्शन ऐप को विकसित किया है। दोबारा देखिएगा, बिहार में कानून व्यवस्था को और बेहतर करने व ज़रूरत के समय जो है आम लोगों की मदद के लिए गृह विभाग ने किस ऐप को विकसित किया है? तो गृह दर्शन को विकसित किया है, गृह दर्शन को विकसित किया है। छात्राओं को सैनिटरी नमकीन खरीदने के लिए, छात्राओं को जो है सैनिटरी नमकीन खरीदने के लिए तीन सौ रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री किशोरी स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की गई है? तो बिहार राज्य सरकार के द्वारा। अच्छा पहल है बिहार सरकार का। बिहार राज्य सरकार की घोषणा के अनुसार ताड़ी के बदले नीरा का व्यवसाय करने के लिए सात जीविकोपार्जन योजना के तहत कितने रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी? जो ताड़ी होता है, ताड़ी के बदले अब नीरा का व्यवसाय करने के लिए सतत जीविकोपार्जन योजना के तहत कितने रुपये की आर्थिक सहायता सरकार देगी? तो एक लाख रुपये की आर्थिक सहायता सरकार देगी। कितने? एक लाख रुपये की आर्थिक सहायता देगी, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, कृपाल से घायल हुए तख्त श्री हरि मंदिर जी पटना साहिब के मुख्य ग्रंथि का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो भाई राजेंद्र सिंह उनका नाम है, भाई राजेंद्र सिंह उनका नाम है। दोबारा देखिएगा, कृपाल से घायल हुए तख्त श्री हरि मंदिर जी पटना साहिब के मुख्य ग्रंथि का निधन हो गया, उनका नाम क्या था? तो भाई राजेंद्र सिंह उनका नाम था। किस राज्य सरकार द्वारा नौ जिलों में चलाए जा रहे महादलित, दलित एवं अल्पसंख्यक वे अति पिछड़ा वर्ग अक्षर आंचल योजना के तहत कोई बच्चा पीछे नहीं, माता भी छूटे नहीं, कोई बच, कोई बच्चा पीछे नहीं, माता भी छूटे नहीं कार्यक्रम को सभी जिलों में लागू किया जाएगा? तो किस राज्य सरकार के द्वारा? तो बिहार राज्य सरकार के द्वारा। इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा, किस राज्य सरकार के द्वारा जो है, ध्यान से सुनिएगा, किस राज्य सरकार के द्वारा जो है नौ जिले में, कितने डिस्ट्रिक्ट में, नौ जिले में चलाई जा रहे महादलित, दलित, अल्पसंख्यक वे अति पिछड़ा वर्ग अक्षर आंचल योजना, क्या नाम है, अक्षर आंचल योजना के तहत जो है कोई बच्चा पीछे नहीं, माता भी छूटे नहीं कार्यक्रम को सभी जिलों में लागू किया जाएगा? तो बिहार राज्य सरकार के द्वारा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देख लीजिए कौन सा कथन सत्य है। बिहार के अर्थशास्त्री एवं एशियन डेवलपमेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट के संस्थापक डॉक्टर शैबाल गुप्ता को मरणोपरांत शिक्षा के क्षेत्र में पद्मश्री 2022 दिया गया है, तो ठीक है। चिकित्सा के क्षेत्र में सराहनीय कार्य के लिए डॉक्टर दिलीप कुमार सिंह को पद्मश्री सम्मान 2021 दिया गया है, तो ये भी कथन आपका ठीक है। तो दोनों कथन ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2022 के अनुसार बिहार में वृक्षावरण का क्षेत्र है, तो बिहार में वृक्षावरण का कितना क्षेत्र है? तो तेईस सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर, तेईस सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर है। बिहार बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में राज्य का कुल राजस्व व्यय कुल व्यय का कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो अस्सी पॉइंट सात छः परसेंट आपके अनुमानित है, अस्सी पॉइंट सात छः परसेंट अनुमानित है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार दो हज़ार बीस इक्कीस में राज्य में सकल राज्य घरेलू उत्पाद में तृतीय क्षेत्र का हिस्सा कितना था? तो इकसठ पॉइंट दो परसेंट था, इकसठ पॉइंट दो परसेंट था।
बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में बिहार का निव्वल राज्य घरेलू उत्पाद 2021-22 के स्थिर मूल्य पर कितना था? तो पाँच सौ छियासठ पॉइंट चार सात हज़ार करोड़ रुपया। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में राज्य में 2011-12 के स्थिर मूल्य पर प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद कितना था? तो कितना था? चौंतीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपया, चौंतीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपया। दोबारा देखिएगा, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार 2020-21 में राज्य में 2011-12 के स्थिर मूल्य पर प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद कितना था? तो चौंतीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपया, चौंतीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पटियाला में आयोजित चौंसठवीं राष्ट्रीय शूटिंग, पटियाला में आयोजित जो है चौंसठवीं राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप में बिहार की श्रेयसी सिंह ने स्वर्ण पदक जीता। वह किस क्षेत्र की विधायक हैं? जो श्रेयसी सिंह है वह किस क्षेत्र की विधायक हैं? तो जमुई क्षेत्र की विधायक हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीन दिसंबर 2021 को देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की कौन सी जयंती मनाई गई? तो एक सौ सैंतीसवीं जयंती मनाई गई है, एक सौ सैंतीसवीं जयंती मनाई गई है। बिहार में पंचायत चुनाव 2021 कुल कितने चरणों में संपन्न हुआ? तो कुल 11 चरणों में संपन्न होता है, कुल 11 चरणों में संपन्न होता है। बिहार में पंचायत चुनाव 2021 में कितना प्रतिशत मतदान हुआ? तो इकसठ पॉइंट एक तीन परसेंट आपके मतदान हुआ, इकसठ पॉइंट एक तीन परसेंट आपके मतदान हुआ था। बिहार सरकार ने कब तक राज्य के सभी घरों में स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की घोषणा की है? तो 2025 तक, मार्च 2025 तक। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा राज्य में नशा मुक्ति, बाल विवाह उन्मूलन, दहेज प्रथा उन्मूलन के लिए समाज सुधार अभियान की शुरुआत की है। समाज सुधार अभियान की शुरुआत की गई है। इसके संबंध में कौन सा कथन आपके सही है? तो देख लीजिए। यह यात्रा 22 दिसंबर से 15 जनवरी के बीच में की गई। इस यात्रा की शुरुआत मोतिहारी से की गई। इस यात्रा का समापन पटना में हुआ। तो सारे कथन आपके ठीक हैं, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में सात सौ छियासी करोड़ की लागत से कोटेश्वर नाथ मंदिर का शिला शिलान्यास किया गया है? तो गया में। दोबारा देखिएगा, बिहार के किस जिले में जो है सात सौ छियासी करोड़ की लागत से कोटेश्वर नाथ मंदिर का शिलान्यास किया गया है? तो गया में किया गया है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का छियानवा राष्ट्रीय अधिवेशन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो कहाँ पर आयोजित किया गया है? पटना में आयोजित किया गया है। पटना में आयोजित किया गया है। 21 दिसंबर 2021 को राज्य कैबिनेट की बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया था? अच्छा प्रश्न है। 21 दिसंबर 2021 को जो है राज्य कैबिनेट की बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो वाल्मीकि नगर में किया गया था। कहाँ पर? वाल्मीकि नगर में किया गया था। राज्य में चलाया जा रहा सास कार्यक्रम किससे संबंधित है? जो सास कार्यक्रम है इसका संबंध किससे है? तो निमोनिया से नवजात वे बच्चों को होने वाली मृत्यु के लिए जागरूक जागरूकता अभियान से। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बच्चे में निमोनिया जो होता है बहुत ज़्यादा होता है। स्वच्छ भारत मिशन, स्वच्छ भारत मिशन शहरी के तहत जो है बिहार के किस शहर को बिहार का पहला कचरा मुक्त शहर का दर्जा दिया गया है? दोबारा देखिएगा, स्वच्छ भारत मिशन शहरी के तहत बिहार के किस शहर को जो है बिहार का पहला कचरा मुक्त शहर का दर्जा दिया गया है? तो किसे दिया गया है? सुपौल को दिया गया है। सुपौल को दिया गया है। अच्छा प्रश्न, इसे मार्क कीजिएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों के कैंटीन में दीदी की रसोई कार्यक्रम चलाया जा रहा है? किस राज्य के सभी सरकारी अस्पतालों के कैंटीन में जो है दीदी की रसोई कार्यक्रम चलाया जा रहा है? तो बिहार के, कहाँ? बिहार राज्य के सभी अस्पतालों में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोरोना सहित अन्य प्रकार के वायरस की जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए राज्य का पहला लैब कहाँ पर बनाया गया है? तो कहाँ पर बनाया गया है? I G I M S Patna में। I G I M S Patna में बनाया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। संसद द्वारा संसद द्वारा राष्ट्रीय औषधि शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान विधेयक 2021 को मंजूरी दी गई, जिसके तहत बिहार के किस फार्मा संस्थान को राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया है? तो हाजीपुर औषधि शिक्षा हाजीपुर औषधि शिक्षा एवं संशोधन संस्थान को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस राज्य सरकार ने अपने पंचायत चुनाव में बिहार पंचायत चुनाव की तकनीक का उपयोग करने का निर्णय लिया है? दोबारा देखिएगा, किस राज्य सरकार ने जो है, किस राज्य सरकार ने जो है अपने पंचायत चुनाव में बिहार पंचायत चुनाव की तकनीक का उपयोग करने का निर्णय लिया है? तो तेलंगाना राज्य सरकार ने जो है अपने पंचायत चुनाव में जो है बिहार का जो तकनीक है, बिहार जो पंचायती राज जो तकनीक इस्तेमाल की, उस तकनीक का इस्तेमाल तेलंगाना राज्य भी करेगा। शिक्षा के क्षेत्र में बदलाव के आधार पर नीति आयोग द्वारा champions of change champions of change की डेल्टा रैंकिंग जारी की गई। इसके संबंध में कौन सा कथन आपके सही है? तो देख लीजिए कौन सा कथन सही है। इस रैंकिंग में शीर्ष पाँच जिलों में बिहार के मुजफ्फरपुर, औरंगाबाद, बांका, शेखपुरा शामिल हैं, तो ठीक है। इस रैंकिंग में झारखंड के दुमका जिले को पहला स्थान दिया गया है, ये भी ठीक है। इस रैंकिंग में मुजफ्फरपुर जिले को पूरे देश में दूसरा स्थान दिया गया है, ये भी ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सारे कथन आपके ठीक है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री के मामले में राज्यों व केंद्र शासित प्रदेश में बिहार का स्थान क्या है? तो बिहार का स्थान चौथा है, बिहार का स्थान चौथा है। लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत राज्य का पहला टॉयलेट क्लिनिक कहाँ पर खोला जाएगा? तो कुढ़नी मुजफ्फरपुर में खोला जाएगा, कुढ़नी मुजफ्फरपुर में खोला जाएगा। दोबारा देखिएगा कि लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत जो है राज्य का पहला टॉयलेट क्लिनिक कहाँ पर खोला जाएगा? तो कुढ़नी मुजफ्फरपुर में खोला जाएगा। जल जीवन हरियाली मिशन के तहत जो है हरियाणा को हरियाली को हरियाणा को नहीं, जल जीवन हरियाली मिशन के तहत जो है हरियाली को बढ़ाने में जारी रैंकिंग में किस ज़िले को शीर्ष स्थान मिलता है? तो गया को पहला स्थान दिया जाता है। दोबारा देखिएगा कि जल जीवन हरियाली मिशन के तहत, ठीक है, जल जीवन हरियाली मिशन के तहत जो है हरियाली को बढ़ाने में, हरियाली को बढ़ाने में जो है जारी रैंकिंग में किस ज़िले को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो गया को पहला स्थान मिलता है। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत बिहार का कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो बिहार के मधुबनी जिला पहले स्थान पर है। दोबारा देखिएगा, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत बिहार का कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो मधुबनी डिस्ट्रिक्ट आपके पहले स्थान पर है। नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय को किस देश की संस्था European Society for Quality Research ने क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड 2021 से सम्मानित किया है? दोबारा देखिएगा कि नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय को, नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय को जो है किस देश की संस्था European Society for Quality Research ने क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड 2021 से सम्मानित किया है? तो आपको ध्यान रखना है, स्विट्जरलैंड की European Society for Quality Research संस्था ने प्रदान किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड 2021 प्रदान किया है। किसने प्रदान किया है? तो स्विट्जरलैंड की जो है European Society for Quality Research ने जो है क्वालिटी अचीवमेंट अवार्ड 2021 प्रदान किया है किसे? तो नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय को, नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय को। इसे रोक के दोबारा आप लोग पढ़ लीजिएगा। बिहार में जो है 11 से 13 दिसंबर तक तीन दिवसीय आयुर्वेद पर्व सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी शामिल हुए? तो राजगीर में। कहाँ पर? राजगीर में। स्मार्ट सिटी मिशन और फेसाई की संयुक्त पहल पर it smart city, it smart city challenge में बिहार के किस शहर को जो है शीर्ष 20 शहरों में शामिल किया गया है? तो पटना को शामिल किया गया है, पटना को शामिल किया गया है। बिहार राज्य के शिक्षा विभाग में ग्यारहवीं एवं बारहवीं के बच्चों के सभी विषयों के डाउट क्लियर करने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो किस ऐप को लॉन्च किया गया है? फिलो ऐप को लॉन्च किया गया है, फिलो ऐप को लॉन्च किया गया है। किस तिथि से राज्य में एकल उपयोग के प्लास्टिक के निर्माण, आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री और उपयोग पर पूर्णतः रोक लगाई गई है? तो 1 जुलाई 2022 से, 1 जुलाई 2022 से। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये सरकार का अच्छा कदम है, ये सरकार का बेहतर कदम है, तो इसे याद रखिएगा। ये पूछा भी आपसे जा सकता है कि किस तिथि से राज्य में एकल उपयोग के प्लास्टिक के निर्माण, आयात, भंडार, वितरण, बिक्री और उपयोग पर पूर्णतः रोक लगाई गई है? तो 1 जुलाई 2022 से। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आधारभूत साक्षरता और गणना सूचकांक के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? आधारभूत साक्षरता और गणना सूचकांक के संबंध में कौन सा कथन आपके सत्य है? तो देखिए, बड़े राज्यों की श्रेणी में पश्चिम बंगाल को शीर्ष स्थान मिला है, तो ये तो ठीक है। बड़े राज्यों की श्रेणी में बिहार को सबसे अंतिम स्थान मिला है, ये भी ठीक है। छोटे राज्यों की श्रेणी में केरल को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ, जबकि झारखंड को अंतिम स्थान मिला, ये भी ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा बिहार के किस जिले में जो है 730 करोड़ की लागत से कमला नदी पर बैराज के निर्माण का कार्य शुरू किया गया है? तो दोबारा देखिएगा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा जो है बिहार के किस जिले में, बिहार के किस जिले में 730 करोड़ की लागत से, कितने 730 करोड़ की लागत से जो है कमला नदी पर बैराज के निर्माण का कार्य शुभारंभ किया गया है? तो मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पर? मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले के कुशहर पंचायत, बिहार के किस जिले के कुशहर पंचायत से चुनाव जीतने वाली अनुष्का कुमारी सबसे कम उम्र की मुखिया बनने वाली बिहार की पहली उम्मीदवार बन गई हैं? तो शिवहर से। कहाँ से? शिवहर से। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
बिहार के किस शहर में, बिहार के किस शहर में जो है मेसर्स वरुण बेवरेज लिमिटेड द्वारा कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक प्लांट की स्थापना की जाएगी? तो बरौनी बेगूसराय में। दोबारा देखिएगा, बिहार के किस शहर में जो है मेसर्स वरुण बेवरेज लिमिटेड द्वारा जो है कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक प्लांट की स्थापना की जाएगी? तो बरौनी बेगूसराय में। बिहार के किस भवन, बिहार के किस भवन संरचना में A I A Japan architect Japan architecture award 2021 प्रदान किया गया है? दोबारा देखिएगा, बिहार के किस भवन या संरचना को जो है A I A Japan architecture award 2021 प्रदान किया गया है? तो बिहार संग्रहालय को, बिहार संग्रहालय को अगर पटना में रहते हैं तो आप लोग बिहार संग्रहालय एक बार जरूर जाइए, बहुत ही बेहतर है। नेक्स्ट है, अपराधियों का लेखा जोखा रखने के लिए किस राज्य सरकार की पुलिस द्वारा, किस राज्य सरकार की पुलिस द्वारा जो है चक्र ऐप को लॉन्च किया गया है? तो बिहार सरकार की पुलिस के द्वारा जो है अपराधियों के लेखा जोखा रखने के लिए चक्र ऐप को लॉन्च किया गया है, तो ए ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा। बिहार पुलिस द्वारा राज्य में गंभीर अपराध के अपराधियों की गिरफ्तारी और शराबबंदी की कार्रवाई को लेकर किस विशेष अभियान की शुरुआत की गई है? तो ऑपरेशन प्रहार की, ऑपरेशन प्रहार की शुरुआत की गई। इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा, ऑपरेशन प्रहार जो है आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नीति आयोग द्वारा जारी चौथे स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में 19 राज्यों में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो बिहार को अठारहवां स्थान मिला है। नीति आयोग द्वारा जारी चौथे स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में 19 राज्यों में बिहार को कौन सा स्थान मिलता है? तो अठारहवां स्थान दिया जाता है। बिहार में इथेनॉल की पहली फैक्ट्री की शुरुआत किस जिले में की गई जहां एशिया में सबसे ज़्यादा इथेनॉल का उत्पादन होगा? अच्छा प्रश्न है। बिहार में जो है इथेनॉल की पहली फैक्ट्री की शुरुआत किस जिले में की गई जहां एशिया में सबसे ज़्यादा इथेनॉल का उत्पादन होगा? तो भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में पहली इथेनॉल फैक्ट्री की शुरुआत की गई है भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में स्वैच्छिक रक्तदाता स्मार्ट कार्ड का शुभारंभ करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो बिहार बन गया है। बिहार राज्य के पैटर्न पर निम्नलिखित में से किस राज्य में भूमि सर्वेक्षण किया जाएगा? तो आंध्र प्रदेश में। किस राज्य में? आंध्र प्रदेश में। बिहार का कौन सा जिला जो है गोविंद भोग चावल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो गोविंद भोग चावल के लिए कौन सा डिस्ट्रिक्ट जो है प्रसिद्ध है? तो कैमूर डिस्ट्रिक्ट आपके प्रसिद्ध है, कैमूर डिस्ट्रिक्ट प्रसिद्ध है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने 90 वर्ष के बाद पुनः जाति आधारित जनगणना कराने की घोषणा की है? तो बिहार सरकार ने घोषणा की है। बिहार के किस जिले के प्राथमिक विद्यालय मोचदा में नटखट साइंस लैब खोली गई? दोबारा देखिएगा, बिहार के किस जिले के प्राथमिक विद्यालय मोचदा में नटखट साइंस लैब खोली गई है? तो भागलपुर में। किस जिले में? भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में। केंद्र सरकार की सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम स्फूर्ति योजना के अंतर्गत देश का सबसे बड़ा जूट और नेचुरल फाइबर पार्क बिहार के किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में स्थापित किया जाएगा। पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट। बिहार के किस जिले में स्थित राजकीय मध्य विद्यालय डेहरी में चिल्ड्रन बैंक खोला गया है? तो गया डिस्ट्रिक्ट के राजकीय मध्य विद्यालय डेहरी में जो है चिल्ड्रन बैंक खोला गया है। वीवीआई से मार्क कीजिएगा। मधुबनी जिले के शम्स आलम को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर बेस्ट स्पोर्ट्स पर्सन का अवार्ड दिया गया। उनका संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध पैरा तैराकी से, पैरा तैराकी से इनका संबंध है। बिहार में सुरक्षित यात्रा यात्रा के लिए, बिहार में जो है सुरक्षित यात्रा के लिए सड़कों से जुड़े मामलों पर शोध के लिए सड़क अनुसंधान केंद्र का निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है? तो कहाँ पर किया जा रहा है? मोकामा पटना में किया जा रहा है। मोकामा पटना में किया जा रहा है। बिहार सरकार के किस मंत्रालय द्वारा चल रही योजनाओं से संबंधित शिकायत दर्ज कराने के लिए ई निश्चय पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा जो है ई निश्चय पोर्टल को लॉन्च किया गया है। दोबारा इस क्वेश्चन को देखिएगा। बिहार सरकार के किस मंत्रालय द्वारा चल रही योजनाओं से संबंधित शिकायत दर्ज करने के लिए ई निश्चय पोर्टल को लॉन्च किया गया है? तो पंचायती राज मंत्रालय द्वारा जो है ई निश्चय पोर्टल को लॉन्च किया गया है। बिहार के किन जिलों को कालाजार मुक्त होने के कारण केंद्र सरकार द्वारा जो है आठ आठ लाख रुपए का पुरस्कार दिया गया है? तो मुजफ्फरपुर और गोपालगंज को, मुजफ्फरपुर और गोपालगंज को दिया गया है। केंद्र सरकार की national innovation in climate resilient agriculture योजना के तहत बिहार के कितने जिलों को जो है जलवायु अनुकूल खेती के लिए चुना गया है? तो बिहार के दस डिस्ट्रिक्ट को चुना गया है। विभिन्न कुरीतियों जैसे कि बाल विवाह, दहेज उत्पीड़न, वोकेशनल ट्रेनिंग के प्रति बालिकाओं को जागरूक करने के लिए बिहार में किस संस्था द्वारा जो है राज्य के 22 जिलों में उड़ान अभियान शुरू किया गया है?
तो महिला एवं बाल विकास निगम के द्वारा। किस संस्था के द्वारा? तो महिला एवं बाल विकास निगम के द्वारा शुरू किया गया है। बिहार के निम्न में से किस जिले में वनावरण का क्षेत्रफल न्यूनतम है? तो सबसे कम जो वनावरण का क्षेत्रफल किस डिस्ट्रिक्ट में? तो शेखपुरा डिस्ट्रिक्ट में, शेखपुरा डिस्ट्रिक्ट में। वित्तीय वर्ष 2022-23 में बिहार राज्य का कुल राजस्व व्यय कितना अनुमानित है? तो कितना अनुमानित है? वित्तीय वर्ष 2022-23 में बिहार राज्य का कुल राजस्व व्यय कितना अनुमानित है? तो एक लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ छप्पन पॉइंट छः सात करोड़ रुपये आपके अनुमानित है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार राज्य में जो है 2020-21 में वर्तमान मूल्य पर प्रति व्यक्ति सकल राज्य घरेलू उत्पाद कितना था? तो पचास हज़ार पाँच सौ पचपन रुपया, पचास हज़ार पाँच सौ पचपन रुपया। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में छठा धर्म धम्म सम्मेलन का आयोजन किस विश्वविद्यालय परिसर में किया गया है? तो नालंदा विश्वविद्यालय परिसर में किया गया है। वर्ष 2020 के लिए बिहार के कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो बिहार के सात व्यक्तियों को जो है, बिहार के सात व्यक्तियों को जो है पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को जो है वर्ष 2020 के लिए पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है? दोबारा देखिएगा, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को जो है 2020 के लिए पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो जॉर्ज फर्नांडिस को मरणोपरांत सम्मानित किया गया है। और जो जॉर्ज फर्नांडिस हैं इनका संबंध राजनीति से था, इनका संबंध आपके राजनीति से था। हाल ही में बिहार का कौन सा एयरपोर्ट जो है पैसेंजर ग्रोथ के मामले में देश का सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला एयरपोर्ट बन गया है? तो आप लोग को क्या आंसर लगता है? पटना, जयप्रकाश नारायण? नहीं, ये गलत। कौन होगा? तो दरभंगा एयरपोर्ट होगा, दरभंगा एयरपोर्ट। शुरुआत में आपको लग रहा होगा गलत होगा, लेकिन ये सही है। दरभंगा एयरपोर्ट जो है पैसेंजर ग्रोथ के मामले में देश का सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला एयरपोर्ट बन गया है। जो पटना में एयरपोर्ट है उसका नाम क्या है? तो जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट इसका नाम है। तो इसका उत्तर आपका सी हो जाएगा। 14 से 27 नवंबर तक आयोजित 40वें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में पार्टनर स्टेट के रूप में किसे चुना गया है? तो बिहार को चुना गया था। नेक्स्ट है पचहत्तरवें स्कॉच समिट में ई गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य के प्रशासनिक सुधार मिशन को स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो बिहार राज्य के प्रशासनिक सुधार मिशन को जो है स्कोच अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सत्य है? तो देख लीजिए कौन सा कथन सही है। कथन एक, वैशाली के रहने वाले Pramod Bhagat para badminton para जो पैरा बैडमिंटन उनसे प्रमोद भगत का संबंध है, तो ठीक है। प्रमोद भगत को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो ये ठीक है। मुजफ्फरपुर के रहने वाले शरद कुमार कौन सा खेल खेलते हैं? तो पैरा हाई जंप है, तो शरद कुमार को जो है अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो दोनों कथन आपके ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में किस जिले में बाल फिल्म महोत्सव 2021 का आयोजन किया गया है? तो पटना डिस्ट्रिक्ट में जो है, पटना डिस्ट्रिक्ट में बाल फिल्म महोत्सव 2021 का आयोजन किया गया है। हाल ही में बिहार के मिथिला क्षेत्र के किस कृषि उत्पाद को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो मिथिला में क्या है? मखाना है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे जो है लोक मामले के लिए वर्ष 2021 के पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो रामविलास पासवान को जो है मरणोपरांत लोक मामले में वर्ष 2021 के पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। वर्ष 2021 के लिए बिहार के कितने व्यक्तियों को जो है पद्म भूषण एवं पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो पद्म भूषण एक व्यक्ति को, रामविलास पासवान को, और पद्मश्री चार व्यक्ति को सम्मानित किया गया था, मतलब चार व्यक्ति को दिया गया था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 2021 के लिए, वर्ष 2021 के लिए जो है पद्मश्री से सम्मानित निम्नलिखित व्यक्तियों के संबंध में कौन आपके सम्मिलित नहीं है? इसमें से कौन आपके सम्मिलित नहीं है? तो देख लीजिए कौन आपके सम्मिलित नहीं है। मृदुला सिन्हा को मरणोपरांत साहित्य एवं शिक्षा क्षेत्र में दिया गया था, तो ठीक है। दुलारी देवी कला के क्षेत्र में, ये भी ठीक है। दिलीप कुमार सिंह कला के क्षेत्र में, ये आपके गलत है। और रामचंद्र मांझी कला के क्षेत्र में, तो ये ठीक है। तो सी वाला ऑप्शन आपके सही मैच नहीं है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार सरकार ने स्नातक पास करने वाली छात्राओं को कितने रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है? तो पचास हज़ार रुपये आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है। कितने? पचास हज़ार रुपये। उन्नीस नवंबर 2021 को कौन सा प्रकाशोत्सव मनाया गया? तो कौन सा आपके प्रकाशोत्सव मनाया गया है? तो पाँच सौ बावनवा आपके प्रकाश उत्सव मनाया गया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद, बिहार शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा स्कूलों में छात्रों को सशक्त करने के लिए एवं स्वयं फैसला लेने के लिए किस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो किस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? किशोरी मंच कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। किशोरी मंच कार्यक्रम की शुरुआत की गई है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एनसीसी उड़ान की ओर से, एनसीसी उड़ान की ओर से जो है स्वच्छता पर्यावरण सुरक्षा, महिला सुरक्षा, सामाजिक एकता, दहेज बंदी, शराबबंदी का संदेश देने के लिए सैनिकों की वीर गाथा जन जन तक पहुंचाने के लिए साइक्लोथॉन की शुरुआत कहाँ की गई? साइक्लोथॉन की शुरुआत आपके कहाँ पर की गई है? तो गांधी मैदान पटना में की गई है। दोबारा इस क्वेश्चन को देखिएगा कि एनसीसी उड़ान की ओर से स्वच्छता, पर्यावरण सुरक्षा, महिला सुरक्षा, सामाजिक एकता, दहेज बंदी, शराबबंदी का संदेश देने के लिए सैनिकों की वीर गाथा जन जन तक पहुंचाने के लिए साइक्लोथॉन की शुरुआत कहाँ की गई? तो गांधी मैदान पटना में की गई है। महिलाओं की शिकायतों को सुनने एवं उन्हें कानूनी सहायता प्रदान के लिए राज्य के कितने पुलिस स्टेशनों में महिला डेस्क की स्थापना की जाएगी? तो 500 500 पुलिस स्टेशनों में जो है महिला डेस्क की स्थापना की जाएगी। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा का कार्यकाल जो है एक साल पूरा होने के अवसर पर उन्होंने बिहार के किस जिले से अपने सामाजिक संकल्प अभियान युक्त मुक्त सम्मान की शुरुआत की? तो सिवान से। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नवंबर 2021 में बेगूसराय के शहीद सीआरपीएफ इंस्पेक्टर पिंटू सिंह को राष्ट्रपति द्वारा किस सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया है। उन्नीसवीं से बारहवीं की छात्राओं को महाबरी की जानकारी देने, उन्नीसवीं से बारहवीं की छात्राओं को महाबरी की जानकारी देने, स्वच्छता और सफाई के विषय में जागरूकता करने के लिए किशोरा अवस्था पर आधारित किस फिल्म को राज्य के स्कूलों के स्मार्ट क्लास में दिखाया जाएगा? तो पहेली की सहेली फिल्म को, पहेली की सहेली फिल्म को, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है कि किस विधानसभा क्षेत्र के विधायक मुसाफिर पासवान का नवंबर 2021 में निधन हो गया? तो बोचहा विधानसभा के विधायक थे मुसाफिर पासवान, इनका नवंबर 2021 में निधन हो गया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सत्य है? तो देख लीजिए कौन सा कथन आपके सही है। नवंबर 2021 में बरौनी बेगूसराय में जो है 250 मेगावाट की दो परियोजनाओं का लोकार्पण किया गया, ये ठीक है। नवंबर 2021 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा बाढ़ पटना में 660 मेगावाट की पहली बिजली इकाई का लोकार्पण किया गया, ये भी ठीक है। तो दोनों कथन आपके ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार सरकार के किस मंत्रालय द्वारा जो है बिहान ऐप को लॉन्च किया गया है? तो जो बिहान ऐप है, बिहान ऐप को किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो कृषि मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सही है? इसमें से देख लीजिए कौन सा कथन आपके ठीक है।
बिहार के पहले एक्सप्रेसवे का निर्माण पटना से कोलकाता के बीच किया जाएगा, तो ये ठीक है। बिहार के दूसरे एक्सप्रेसवे का निर्माण रक्सौल से हल्दिया के बीच किया जाएगा, ये भी ठीक है। तो दोनों कथन ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस बटालियन के कमांडिंग अधिकारी कर्नल बेकू मल्ला संतोष बाबू को मरणोपरांत जो है राष्ट्रपति द्वारा महावीर चक्र प्रदान किया गया है? तो छत्तीसवीं बिहार बटालियन के संतोष बाबू थे, उनको मरणोपरांत जो है राष्ट्रपति द्वारा महावीर चक्र प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, केंद्रीय आवास एवं शहरी मामले के मंत्रालय द्वारा जारी स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के संबंध में कौन सा कथन आपके सही है? सर्वश्रेष्ठ गंगा शहर की श्रृंखला में जो है मुंगेर को दूसरा और पटना को तीसरा स्थान दिया गया है, ये तो ठीक है। दस लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों की सूची में पटना को चौबीसवां स्थान, ये भी ठीक है। स्टेट रैंकिंग में चार, स्टेट रैंकिंग में जो है सौ से अधिक नगर निकायों वाले राज्यों में बिहार को तेरहवां स्थान मिला है, तो ये भी आपके ठीक है। तो सारे कथन आपके ठीक हैं, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि केंद्रीय उपभोक्ता मामले मंत्रालय की घोषणा के अनुसार भारत का पहला चावल का साइलो तकनीक, चावल का जो है साइलो तकनीक पर आधारित स्टील के नए भंडार गृह बिहार के किस जिले में बनाया जाएगा? तो किस डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाएगा? तो बक्सर और कैमूर में बनाया जाएगा, बक्सर और कैमूर में बनाया जाएगा। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा नदी शहर गठबंधन की शुरुआत की गई, जिसमें देश के तीस शहरों ने नदी शहर गठबंधन के मसौदे पर हस्ताक्षर किए हैं। इसमें बिहार के चार शहर कौन-कौन से आपके शामिल हैं? इसमें जो बिहार के जो चार शहर वो कौन-कौन आपके शामिल हैं? तो मुंगेर है, भागलपुर है, पटना है, बेगूसराय है। इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा नदी शहर गठबंधन की शुरुआत की गई, नदी शहर गठबंधन की शुरुआत की गई, जिसमें देश के तीस शहरों ने नदी शहर गठबंधन के मसौदे पर जो है सिग्नेचर किए। इसमें बिहार के चार शहर कौन-कौन आपके हैं? तो मुंगेर है, भागलपुर है, पटना है, बेगूसराय है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पटना हाई कोर्ट मुख्य न्यायाधीश संजय करोल ने किस जिले में G plus five building court का उद्घाटन किया है? तो किस जिले में किया है? तो गोपालगंज डिस्ट्रिक्ट में किया है, गोपालगंज डिस्ट्रिक्ट में किया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नवंबर 2021 में नीति आयोग द्वारा जारी बहुआयामी गरीबी सूचकांक में सर्वाधिक बहुआयामी रूप से गरीब राज्य कौन है, जहां इक्यावन पॉइंट नौ एक परसेंट जनसंख्या गरीब है? तो बिहार है सर्वाधिक गरीब। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के 21 में इस जोन में best city in citizens feedback की कैटेगरी में बिहार के किस जिलों को स्वच्छ सिटी अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो सुपौल को। किसे? सुपौल को।
बिहार ही नहीं बल्कि देश के पहले ट्रांसजेंडर कांस्टेबल की मृत्यु रेल दुर्घटना में हो गई। उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है रचित राज। क्या नाम उनका है? रचित राज उनका नाम है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार राज्य वन एवं पर्यावरण मंत्रालय द्वारा बिहार के किस जिले में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए मंकी पार्क मंकी पार्क बंदर बगीचा स्थापित किया जाएगा? तो अररिया में। कहाँ पर? अररिया में। भारत का पहला राज्य कौन है? भारत का पहला राज्य कौन है जहाँ सभी जिलों में चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट की स्थापना की गई है? तो बिहार है। कौन है? भारत का पहला राज्य बिहार है। गंगा जल उद्योग योजना के अंतर्गत बिहार के किन शहरों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जाएगा? गंगा जल उद्योग योजना के तहत जो है बिहार के किन शहरों को जो है शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जाएगा? तो नवादा को, राजगीर को, गया को और बोध गया को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार सरकार के किस मंत्रालय द्वारा ई संबंधन ई संबंधन पोर्टल लॉन्च किया गया है? बिहार सरकार के किस मंत्रालय के द्वारा जो है ई संबंधन पोर्टल को लॉन्च किया गया है? तो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। अक्टूबर 2021 में बिहार कैबिनेट द्वारा कोरोना से होने वाली मृत्यु के लिए कितनी अनुदान राशि देने का निर्णय लिया गया है? तो साढ़े चार लाख रुपये देने का निर्णय लिया गया है। दोबारा देखिएगा, अक्टूबर 2021 में बिहार कैबिनेट द्वारा कोरोना से होने वाली मृत्यु के लिए कितनी अनुदान राशि देने का निर्णय लिया गया है? तो साढ़े चार लाख रुपये देने का निर्णय लिया गया है। 20 से 22 अक्टूबर के बीच इंडिया स्किल्स क्षेत्रीय प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? पटना में किया गया है। बाघों के संरक्षण के विषय में जागरूकता फैलाने के लिए राज्य वन विभाग द्वारा वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व से किस टाइगर रिजर्व के लिए रैली ऑन व्हील्स को हरी झंडी दिखाई गई है? तो पलामू टाइगर रिजर्व झारखंड के लिए। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देखिएगा कि बाघों के संरक्षण के विषय में जागरूकता फैलाने के लिए जो है राज्य वन विभाग द्वारा वाल्मीकि टाइगर वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? पश्चिमी चंपारण में। तो वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व से किस टाइगर रिजर्व के लिए, किस टाइगर रिजर्व के लिए जो है rally on wheels, rally on wheels को हरी झंडी दिखाई गई है? तो पलामू टाइगर रिजर्व झारखंड के लिए। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अक्टूबर 2021 में बिहार के किस जिले में प्लास्टिक कचरे से पेट्रोल व डीजल बनाने की फैक्ट्री का उद्घाटन किया गया है? तो मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में किया गया है, मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में किया गया है। बिहार के किस जिले के कालू घाट पर सबसे बड़ा और मॉडर्न कार्गो टर्मिनल का निर्माण किया जाएगा? दोबारा देखिएगा, बिहार के किस जिले के कालू घाट पर सबसे बड़ा और मॉडर्न कार्गो टर्मिनल का निर्माण किया जाएगा? तो बिहार के सारण डिस्ट्रिक्ट में, बिहार के सारण डिस्ट्रिक्ट के कालू घाट पर जो है सबसे बड़ा और मॉडर्न कार्गो टर्मिनल का निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट है, सड़क दुर्घटना में घायल लोगों को ससमय अस्पताल पहुंचाने वाले गुड सेमेरिटन को बिहार सरकार द्वारा कितने रुपए की पुरस्कार राशि दी जाएगी? तो पाँच हज़ार रुपये की पुरस्कार राशि दी जाएगी। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर कोई व्यक्ति रोड पर घायल हो जाता है और उस व्यक्ति को कोई दूसरा व्यक्ति ससमय अस्पताल पहुंचा दिया जाता है तो बिहार सरकार उसे पाँच हज़ार रुपया पुरस्कार के रूप में देगी और उससे कोई सवाल भी नहीं पूछा जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा बिहार के किस जिले में स्थित मंदार में 20 एकड़ में फैले जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किया गया? तो बांका डिस्ट्रिक्ट में 20 एकड़ में फैले जैव विविधता पार्क का उद्घाटन नीतीश कुमार के द्वारा किया गया है। बिहार के किस जिले में बिहार की पहली किसान उत्पादक चाय कंपनी कॉरपोरेट मामले के मंत्रालय से प्रमाण पत्र दिया गया है? तो किशनगंज, किशनगंज। दोबारा देखिएगा कि बिहार के किस जिले में, किस जिले में? तो किशनगंज डिस्ट्रिक्ट में बिहार की पहली किसान उत्पादक चाय कंपनी कॉरपोरेट मामले के मंत्रालय से प्रमाण पत्र दिया गया है। तो इसमें आपको याद रखना है कि जो किसान जिले में बिहार के पहले किसान उत्पादक जो चाय कंपनी है कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय से प्रमाण पत्र प्राप्त किया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में चौथे मधुबनी लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? तो दरभंगा में किया गया है, दरभंगा में किया गया है। हाल ही में बिहार कृषि विश्वविद्यालय द्वारा बिहार के किस जिले के पराली प्रबंधन मॉडल को पूरे राज्य में लागू करने का निर्णय लिया गया है? तो रोहतास। हाल ही में बिहार कृषि विश्वविद्यालय द्वारा बिहार के किस जिले के, बिहार के किस जिले के पराली प्रबंधन मॉडल को पूरे राज्य में लागू करने का निर्णय लिया गया है? तो जो रोहतास का मॉडल है उसे पूरे बिहार में लागू करने का निर्णय लिया गया है। नेक्स्ट है, सर्वाइकल कैंसर से सुरक्षा प्रदान करने के लिए पटना के ज्ञान भवन में किशोरी और महिला स्वास्थ्य के क्षेत्र में किस परियोजना की शुरुआत की गई है? तो नव्या परियोजना की शुरुआत की गई है, नव्या परियोजना की शुरुआत की गई है। वनावरण के क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार के निम्नलिखित जिलों का सही अवरोही क्रम में आपको बताना है, तो सही अवरोही क्रम में बता दीजिए। कैमूर, पश्चिम चंपारण, रोहतास, जमुई। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
बिहार में ग्रामीण सड़कों की कुल लंबाई कितनी है? तो बिहार में ग्रामीण सड़कों की कुल लंबाई कितना है? तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, एक लाख तेईस सौ छः किलोमीटर है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में सबसे अधिक दलहन का उत्पादन होता है? तो पटना डिस्ट्रिक्ट में सर्वाधिक दलहन का उत्पादन किया जाता है।